आपका मनोज कुमार यादव यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम जैसे हमारे एक्जाम आर्बेसी के चल रहे हैं 30 30 को एक्जाम है 30 का तो आर्बेसी बोर्ड की अक्सरसाइज 8 उचाई एंदूरी हाइट आंड डिस्टेंस की बारे में हम चर्चा करेंगे ये एक राइट एंगल ट्रेंगल की बात होती है यह नहीं समकौन तिर्वुच समकौन तिर्वुच समधित ये प्रोब्लम है राइट एंगल ट्रेंगल एक एंगल 90 डिगरी का होता है और उसके सामने की साइड क्या होती है करन इसको इंगलिस में क्या कहते है एक आधार और उंचाई के बारे में थोड़ा सा होता है जैसे कि इस बी कौन की में बात करूँ बी कौन के लिए जैसे ये ठीटा दे दूँ तो इसके सामने वाला लंब होता है ये आपको ध्यान रखना इसमें ये पर्पेंडी कुलर ठीक है? जो बच गया वो आधार या बेस होता है हाइपोटेंस सबसे बड़ी साइड सबसे बड़ी बुजा हाइपोटेंस कहलाती है इसमें कन्फ्यूज नहीं होते हैं हम जो पर्पेंडी कुलर या लंब है इसमें कन्फ्यूज होते हैं तो जिस भी एंगल की बात करें, ये एंगल की तो बात होगी नहीं, एक्रूट एंगल की बात होगी, इनुन कोण वाले कोई, इस C के लिए ये तो लंब हो जाएगा और बच गया वो आधार, लंब यानि परपेंडिकुलर और ये बेस होगी, बी कौण की बात करें, तो ये लंब और ये आधार, सी कौण की बात करें, तो ये लंब ये आधार, यानि जिस कौण की बात करें, उसका ओपोजिट साइड, उसकी परपेंडिकुलर या लंब होगी, और बच गई वो साइड क्या होगी उसकी आधार या बेस कहलाती है इसके लिए इसकी साइड के अंदर रिलेशन होते हैं अब हम देशी की एक फॉर्मूला है हमारे पास एक सोट ट्रिक टाइप लाल बटे करका English Medium वाले इसको PBP HXBB लिखते हैं English Medium वाले इसको काम लेते हैं Hindi Medium वाले इसको काम लेते हैं जिनका Hindi माद्यम है वो लिखते हैं लाल बटे करका L का मतलब होता है लम K का मतलब होता है करण और A का मतलब होता है आधार English में P का मतलब परपेंडी कुलर B का मतलब बेस H मतलब हाइफोटेंज ठीक है यह आपको फुर्मूला याद करना पड़ेगा लाल बटे कक्का जो आपने अक्सेसाइज साथ और छे में भी आपने सिख्के हैं उनके आधार पे एक आपको जो टिग्नोमेट्रिक रेशियों है तिरकॉन मिती अनपाहत पहले वाला क्या होता है साइन का दूसरे वाला कोस का तीसरे वाला यह हम 6-7 तक से साइज में अच्छी तरह से चर्चा कर चुंगें साइन थीटा का मान आएगा लंब बटे करन यानि परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेंस उसी तरह से दूसरा कोस थीटा की वेलो आएगी आधार बटे करन यानि बेस अपोन हाइपोटेंस तीसरा तेन की आएगी, कोस का उलटा होता है, चोस की बात करें तो उलटा करदेंगे, इसको करन बटे लंब लिखेंगे, हैपोटेन्स प्लमप पर्पेंडीकुलर, समझ गए, इनको आप बलट देंगे, यहां में इनके मान की एक साड़नी भी है, वो में पड़ी हुई एक्सेसाइज साथ में, के अंतरगत 6 के अंतरगत अक्सेसाइज में साड़नी, साइन 0 का मान कितना होता है, साइन 30 का मान कितना होता है, हम उस अक्सेसाइज में इसकी चर ज़्यादा चर्चा करेंगे अब क्यों सोल करेंगे एक्सराइज आठ कि एक्सराइज आठ का पहला कि उसने कुद्रवादर खंबे की परचाई खंबे की उसाई की बराबर है तो सूर्य का उनिन कौन होगा यह एंगल ऑफ इलेशन आपको निकालना है आपको एक वर्टिकल पॉल है ऐसे ठीक है और उसकी यह उतिय परचाई आसे उसकी शेड़ो ठीक है जितनी खंबे की हाइट है इतनी ही इसकी परचाई है यह एक्स मीटर माल लिया तो बैटा यह भी है मालने वर्टिकल पॉल है न वो एबी है उसकी चाया है वो इसी ठीक है यह एंगल 90 डिग्र आप जो सूर्य का उन्निन कौन क्या होगा यह एंगल आफ इलिवेशन आता है नीचे चुपर की तरफ देखते हैं यह एंगल यह एंगल आप से कुछ रहे है ठीक है बड़ा असान कोई भी क्यूशन हो सबसे पहले हम उसका डाइगराम बढाएंगी सक्साइज में जो वेल दे रखा हो या एक दियो होगी रेक निकल आएगा तो जैसे कि अपने को दो दे रखी है ठीक है और एक होता है एंगल अब देखी एक बड़ इस यह सी कौन की बात करें इस सी कौन के लिए यह कौन सी साइड आगी पर्पेंडिकुलर आएगा बच गई वो क्या आई गटा बेश या आदार में से सबसे बड़ी करण होती है यह ठीक है अब आपको बेश और पर्पेंडिकुलर में जो रेश्यो थे अब हमें मारत दिमाग जाना है लाल बटे का या पंडित बद्री परशाद बोट पकिस्तान बुका प्यासा इंडोस्तान रवरी जैसे भी आप याद कर देए यह लंब और आधार तो इन में लंब और आधार तीनों में कौन सा है यह ना वैसे देखें तो आपका पर्पेंडिकुलर और बेस यह हैं यह साइन कोस किस में था यह तेन में था नहीं ट्राइंगल एबी सी में टेन थीटा बराबर लिखना चाहें तो आप ए बी और नीचे क्या जाएगा वह लंब पर्पेंडिकुलर तो उपर आएगा बेस आएगा नीचे थेन थीटा का हमें मान निकाणना है ए बी कितना आपके पास एच एच इबी एच दोनों बराबर हैं वह एच मान ली में ने द और गी इंदर इंदर एंदर किसा होता है यह और झ़सका कितने का मान हो सब्सक्राइब ट्रून होता है तो थिटा का मान कितना गया जो आप से इंगल old इसन पूछा था उसका मान कितना गया १र्टी फाइब इसी का हम अगला तरहें इसाथ बहुत अच्छा क्यूस्टन है यदे किसी मिनार की आधार से ए तथा बी दूरी पर उसी सरलेक्षा प्रिष्टी दोभीनू से मिनार की शिखर का उन्निन कौन करम से 30 दिगरी वह साथ डिगरी हो तो मिनार की उसाई बताई कोई भी मिनार है माल लें, यह आपकी मिनार है, इसलिए मैंने h meter माल लें, ठीक है, अब इसके point के उपर दो, एक जैसे की point है यहाँ, यह बिंदू c ले लिया, यह कितनी distance है, b distance है यह, और एक आगे ऐसे ले लिया हमने, d, यह पूरी a distance, एक point है, a distance पे, a point है, b distance पे, दो दूरी है, ठीक है, a distance पे कितना degree का angle है, यह, 30 degree का यह angle, वैसे जो नजदिक चलते जाएंगे, तो angle बढ़ता जाएगा, आप से इसकी height पूछ रहे है, क्या पूछ रहे है, height निकलो रहे है, आपके मिनार दी हुई है, angle of elevation, यह दो angle दी हुई है, यह तक diagram बनने के बाद, आपको वो याद रहना चाहिए अपना, यह दोनों सुक्तर भी याद रहना चाहिए, उसके बाद में, जैसे कि हम इस triangle की बात करेंगे, triangle आपके पास कुण सी बन रही है, ABC, ABC के अंदर इस angle के लिए यह क्या जाएगा, perpendicular या lumber, क्या जाएगा, lumber, और यह क्या गया, आधार, base, lamb और आधार, यानि करने के अलावा यदि दोनों साइडों का होता है, तो आपको उन सा निकाल सकते हो, लास्ट वाला, P upon B, 10, 10 theta बराबर क्या जाएगा, आपका AB बटे, C, क्या जाएगा, AB बटे, C, 10 theta का मान कितना है, 10, 60, AB आपके पास जैसे H मान ले, C कितनी है, 10, 60 का मान, root 3, H upon B, इसको हम काम में ले लिए, क्योंकि हमें तो H की विल्लू निकालनी है, हमें क्या करनी है, H की विल्लू निकालनी है, अब हम दूसरी ट्रैंगल ले, ट्रैंगल ले ले, हम ABD, वो ही 10 आएगा, 10, 30 वराबर क्या आजे आएगा, AB बटे, AD, AB बटे, AD, 10, 30 का मान, एक बटे, AB कितनी है, अपने पास H, और AD कितनी है, तो आपके पास H कितना है यह, A वटे, रूट 3, और यहां देखे तो H बराबर, रूट 3 अपन B, रूट 3 अपन B, जैसे एक यह आगई, एक दौआ, अलग अलग अगई, A और B के रूप में आपके पास आगए, दो अलग अलगा अगए, तब हम कैसे करेंगे, भई हमें तो H का मान चीए, H का मान एक तो A में आ रहा रहे, B में, ऐसा ठीक नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, समीकन एक और दो को मल्टिप्लाई कर दें, एक्वेशन फर्स्ट और सेगेंड को मल्टिप्लाई कर दें, लेफ साइड में दोनों H है, राइट साइड में एक में तो रूट तीन भी है, और दूसरे में क्या है, A बटे रूट तीन, इन दोनों को देखो, यहां दोनों Equation से हमारा हि대 हिख लिए गय कर देए, इसी दिन और नी निकल डें, पॉस माइनस कर गे, यहबी H बराबर है यह भी H ला把 एक में एक में B, हम कौन साइज साइज ले लिए, यह हमारेas अप्शन में भी निए, तो हमने दोनों को जो आपके option में भूच रहा है क्या अंश्वरा जाएगा इसका एबी रोट अगला क्यूशन बहुत ही और भी अच्छा क्यूशन है आठका 25 मीटर उच्छे एक स्थम में कोई पोल है जिसके हीट है 25 मेंटर और सीर्ष एक मिनार के सीर्ष का उन्हें कौन एक मिनार है एक पोल मिनार के पाद गाउनमन कौन समान है मिनार की उसाई यह नहीं एक तो आपके पास पोल है इस्तम ठीक है और एक है बेटम मिनार यह मिनार अब क्या कह रहा है देखें 25 मिटर नुचे कि स्थम यानि यह उचाई कितनी है 25 मिनार के सीर्ष का उन्हें कौन यानि उन्हें यानि एंगल आफ एलिवेशन यहां से यह बनेगा ठीक है इसे यहां एक नाम हो देखें यह कितना है यह तो एंगल आफ इलिवेशन बनाई इसकी आइट के इसके वर्टेक्स है और मिनार के पाद का आउनमन कौन अधा मिनार के और मिनार के ऐसे पाद बनाएंगे तो यह आउनमन कौन बनता है यह भी क्या बनेगा ठीटा बनेगा एंगल ओफ डिप्रेशन क्या बनेगा एंगल ओफ डिप्रेशन लेकिन आम जैसे यह खेचे यह पैरल लाइन होती है तो यह अंगल आपस में क्या होते हैं मैं अध्यिवान की हवड्रवर यह एकन से आपसे अंधन ब्राबर है ठीक अब यह मिनार की सफ्यार भी आहलेकर है देख़ो यह 25 है तो बैटा यह कितनी है है यहां तक की वालियाद अप्चीजी है ठीक है अब इस ट्रेंगल की बात करें हमें पूसरा पूरी सिडी क्या पूसरा है यह सिडी मिनार क्यों साहिए तो यह जाएगे सी इपलास एडी से कितनी है 25 आपको एडी और ची उसको निकालने के लिए पहले हम इस ट्रेंगल में आएगे एबीसी में ठीक है ये पर पेंडिकुलर इसके लिए ये लंब ये आधार ये वेटें लंब और आधार क्या हूता है ठीजर्ध कि लम्ब तो आ जाएगा अगे अगये इसका एसटें ठीटा लेकिन ठीटा का मान हमें पता नहीं है कि अगरे कि इतने है 25 AC अब मैं इसको cross multiply कर रहा हूँ AC बराबर 10 theta की जगे क्या हो जाएगा 4 theta यह एक बटे 10 theta है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ 4 theta एक बटे 10 theta का मान क्या होता है विटा 4 theta होता है मैंनी यह बादा अब डाइग्राम में देखें कि AC और BE बराबर है क्या बराबर है दुन वो भी कितनी आजाएगी 25 इस ट्राइंगल में चले यह हमारे पास क्या आगी 23 square theta अब यह side आगी यह theta है तो इससे हम निकाल सकते हैं यह जैसे base आगया इस theta के लिए यह क्या आगया perpendicular, lump और यह क्या आगया आधार और lump और आधार हम देखें lump और आधार किसमें आते हैं बटा 10 में अब आप दूसरी तिर्बूश देखें B, E, D में 10 theta बराबट D, E बटे 10 theta बराबट D, E यह तो आपको निकाल ली है B, E कितनी निकाल ली आपने 25 square theta कितनी निकाल ली 25 square theta कितनी आई आप देखो cross multiply कर दिया D बराबर 25 गुना 10 theta गुना 4 theta ते आजाएगा 25 into 10 theta 4 theta को लिख दिया आपने 1 upon 10 theta 10 theta से 3 theta कट गया क्या गया 25 यह 25 मान आप यहां रग दे तो यह 50 जो आपकी मिनार की उचाई यहां हाइड कुची थी वो कितनी आजाएगी अचा सजाएगी इस तरह की कुशन ज्यादा फुच्चे जाते हैं क्योंकि इसमें दो तरह की लोजिक आप से पुच्चा गया है पहले आपने इस से यह निकाल लिया यह यह बराबर आगे फिर इस ट्रेंगल से आपने यह निकाल लिया इन दोनों को आपने प्लस कर लिया अगला क्यूशन नंबर नो एक दर्वादर चड की लंबाई और इसकी चायां की लंबाई का अनुपात एक अनुपात रूट तीन है तो सूर्य का उन्नेन कौन होगा है ठीक है अब यह जैसे चाया है सेडो यह चड की लेंध चाया ऐसे बनती है सूर्य उपर की तरफ होता है यह आपको निकालना है अब इसमें दो साइडों की बात हो रही है लंब और आधार या परपेंडिकुलर ओपेस परपेंडिकुलर और बेस में क्या आता है बटा टेन आता है ठीक है बी-सी और एबी इन दोनों का अनुपात क्या है यह एक अनुपात तीन है इसको आप ऐसे भी लिख सकते है आपको 20 चड़ की लंबाई और उसकी चाया सेडो दोनों का रिश्यो यह दिया हुआ है ठीक है इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो रिश्यो है ऐसे कि तो आप यह लिख दिया बन अपर रूटती है 10 के अंदर यह बटा 10 कितने का मान होता है 30 का मान होता है तो थीटा का मान कितना जाएगा तीज़ दिवे तो कॉन का इलिवेशन क्या जाएगा तीज़ दिगरी मान आ जाएगा एक पहाड़ी का डलान 36 से साट डिगरी का पोल बनाता है कि इस चिखर पर कॉंचिने में पान सो मिटर चलना पड़ता है तो पाड़ी की उचाहिए एंगल ऑफ इलिवेशन है यह 60 डिगरी यह इधर से पाड़ी पर चड़ते हैं दलान पर क्योंकि पाड़ी पर सिधा नही हाइपोटेंस पर्पेंडिकुलर और यह आपका करण सबसे बड़ी बुजाहिए दरवाड़ी तो आपको जो फॉर्मॉला बता है लाल वटे कक्का या पंडित बदरी परशाद हरे हरे पर इसके अंदर आपको पर्पेंडिकुलर होर हाइपोटेंस यानि उचाई और और करण उचाई को हम लंब लंब बटे करण कों सांद आए सब्सक्रीवाला साइन सांथ था मलेगे साइन लंब बटे करन यानए विसे बटे इस जहांगा साइन शाट है विसे अमीं निकालनी है स्ब्रस्त यह माला गया अंडूरूट3 वटे तो सब्सक्राइब निकालना है तो यह सब्सक्राइब काटा अपने तो 250 सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक पॉंट साथ इन दो दोसुपचास ऐसे रखके भी आस प्रोक्षिमेटा जाएगा पचीश दूनी पचास असल पांच अचीश तीया पचेतर पांच असी इसल आठ पांच तेरह एक सुत तीरह सी आठ है अचीश एकम पचीश पचीश अचीश अठारा तेस तालेश यह आप यहां भी छोड़ सकते हो 220 रूट तीन ठीक है यह आपके आसकता नहीं है तो आप इसे रहन दे यहां तक भी यह इसकिन चाहिए किसन किसन नमर 11 एक मिनार च्छतीश समतल से उद्रवादर खड़ी है यह दि शूर्य का उन्यन कौंटी इंटिगरी है तो मिनार की साहें की लंबाई 45 मित्र हो तो मिनार की उप्याद की जिए एक मिनार है तो नीचे बनेगी ना चाहें की लंबाई कितनी है 45 मित्र यह मिनार की उचाहिए एक मिट्र माल लेए आपको ग्याद करनी है और थीटा कितना है सिंपल सी बात है दो साइड़ों का रिश्यों कौन साइड है टेन है न है टेन थीटा बराबर आजाएगा एबी बटे एसी तेन तीस एबी एच या एबी रख लोच एबी की जिए एबी तेन तीस का मान एबटे रूट तीन यह 45 गुणा करें तो रूट तीन गुणा एबी 45 गुणा एक एबी बराबर 45 बटे रूट अब देखो अंसर एकसर नीचे अंडर रूट करते उसी तरह सब्सक्रां पढ़ेगा अंडरूट थीन से उपर लीचे गुणा करना पढ़ेगा यानी आपका पेपर ओब्जेक्टिव हो उसमें रूट तीन नहीं हो पुएंटों में मान हो तो आप अन्रूट थीन का मान याद रख लें यह मान रख से अंस्वर अप्रो कि देखें किसे नमर 15 इसी एक्सरसाइज का कि सिस्थम की चोटी का उन्यन कौन एंगल ऑफ इलिवेशन समतल परिस्थित एक बिंदू पर 15 डिगरी है इस्थम की और सो मेटर और चलने पार उन्यन कौन जो एंगल ऑफ इलिवेशन फिप्टीं से थर्टी हो जाता है तो मान भी काम मिलेना है टेन पंद्रा ब्राबर दो माइना से रोगते हैं तो देखिए इसमें डाइग्राम सबसे महत्तपून है सच से पहले यह इस्थम है कि एबी इस्थम कि माल लिया कि इस्थम है अब इसके किसी इस्थम की चोटी का उन्यन कौन संतल यहां से जैसे कि यह कि एक पॉइंट सी यहां से यह एंगल ऑफ इलिवेशन कुछ किदरे के इस किसरोर में 15 जिट एक समझके कितना है 15 अभी यहां से इस्थम के और चल रहा है ऐसे आगे की तरह चल रहा है और कितना चल रहा है सो मीटर चल रहा है जैसे सो मिड़र यहां तक सब्छांग यह 100 मिट्र दूरी है, 100 मिट्र चलने के बाद यहां जो एंगल ओफ इलिवेशन या उन्य कोन बनेगा, वो कितना डिगरी हो गया? तीज डिगरी, कितना डिगरी हो गया? तीज डिगरी होगा, आपको यह इस्थम्ब किम चाहिए निकाल लेगा, मालने की A से D के बीच में X मिट्र दूरी है, कितनी दूरी है? X मिट्र मैंने मालने, तो पूरी A से लेके C तक कितनी आएगी बताओ? यह डिगराम इबर समंदना दरूरी है, यह इस्थम्ब है, यहां से इसका 15 डिगरी है, 100 मेंटर चलने के बाद यह 30 डिगरी हो जाता है, अंगल अपिलिवेशन या उन्नेन कौन, तो यह X है, यह 100 है, तो पूरी 100 प्लस X को, अब एक तो हम इस तरिभुज में ले लें और इस एंगल के लिए यह लंब या पर्पेंडिकुलर यह बेस, कोड़ सा लगेगा टेल, AB बटे AD, हम वो ही कन्फिज होने के जूत नहीं है, लाल बटे कक का, इसकी साइटा से, लंब बटे आदार या पर्पेंडिकुलर अपॉन बेस, इसकी साइटा से, 10 की जगे यह कितना मान अपना 10-30, AB की जगे, AB जो आपको निकालना है, AD कितनी है, X, AD कितनी है, X, 10 का इसका मान, A बटे, रूट 3, बरावर AB बटे, X, AB बटे, X, एक बर इसको, इकेसने, एक मान के रख रहे हैं, दूसरे में देखेंगे, क्या कोण सा काम मिले रहे हैं, आप दूसरी ट्रेंगल आजें, ABC में, वो ही 10, AB बटे, AB बटे, आपके क्या जाएगा, ABC, 10 की जगही आएगा, 15, 10, 15, बरावर, AB आपके पास है नहीं, ABC कितनी है, 100 प्लस X, कितनी है, 100 प्लस X, लेकिन यहां से मैं AB का मान निकालना चाहूँ, X बटे, रूटे, मैं इसको यह एक नमबर दिना, AB का मान, यह X से ला जाएगा, उपर, रूटे, निचे है, तो AB का मान कितना गया, X बटे, रूटे, या X बटे, या X बटे, भी हम रखके इसमें से निकाल सकते हैं, दोलों तरीके हैंगे, जैसे कि मैं X बटे, चाहूँ, X बटे, रूटे, यह ज़्यादा सही रहेगा, तेन पंद्रा, तेन पंद्रा का मान हमें दिया हुआ किसमें, क्या दिया हुआ है, दो माइनस अंडरूट 3, बराबर AB, आपन, सो, X का मान कितना है, ठीक है, इसके निचे बने, अब हम क्या कर रे हैं, क्रोस मल्टिपलाई वज्जर बूना कर रहे हैं, इसके बाद मैं इदर कर रहा, ठीक है, क्रोस मल्टिपलाई किया, इस AB को मैंने एक से मल्ट गुना किया तो AB आगए और आगे 2 माइनस रूट 3 को गुना किया हमने 100 प्लस अंड रूट 3 AB से ठीक है पहले इस 2 को पूरे से करें 100 को 2 से किया 2 से आगे किया तो 2 रूट 3 अब रूट 3 से करें तो माइनस 100 रूट 3 माइनस रूट 3 और 3 तीन हो गए ठीक है अब AB सारे इधर ले है AB लस तीन AB माइनस दो रूट 3 AB बराबर 200 माइनस 100 रूट 3 AB और 3 AB कितने हो गई 4 AB माइनस दो रूट 3 AB बराबर 200 माइनस 100 रूट 3 रोखना यह यह आया 4 AB यह हम उपर ले गए इसमें AB को माल लिया 4 माइनस दो रूट 3 200 माइनस 100 रूट 3 AB बराबर यह नीचे डिवाइड हो गया इसका हमने पर्मेहिकरन कर दिया rationalization 4 प्लस दो रूट 3 चे उपर नीचे गुना कर दिया अब इन दोनों को हमने multiply किया और यह A प्लस B A माइनस B A स्कॉर माइनस B स्कॉर 4 का स्कॉर 6 इसका स्कॉर 2 का 4 रूट 3 का 3 तो यह आगए 12 16 में से 12 गे 4 और इन स्कॉर पर गुना किया तो हमारा यह आ गया इससे यह कैने से लोगए 800 में से 600 बचे 200 200 में 4 का बाग दिया 50 स्कॉर 2 का बागए 12 बागए 12 25 26 27 31 32 32 33 34